का कौन सा ऑक्सो एसिड जो रिड्यूसिंग एजेंट भी है और मोनोबेसिक एसिड भी है। बेसिसिटी क्या होती है एसिड की? कितने H plus ion वो दे सकता है। तो इसमें से देखो ये H3PO2 ये रिड्यूसिंग एजेंट भी है और ये मोनोबेसिक भी है। मोनोबेसिक क्यों है कि देख, ये सिर्फ ये H plus ion ये फर्निश करेगा वाटर में, तो मोनोबेसिक हुआ, एक H plus ion है। ये डायरेक्टली जुड़े हुए H plus ion नहीं देता है ये, ये तो इसका रिड्यूसिंग नेचर बनाते हैं इसका, कि रिड्यूसिंग नेचर होने का मतलब है कि अभी ये भी हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में जा सकता है, मतलब यहाँ भी वो आ जाएगा और यहाँ भी वो आ जाएगा, है ना। तो प्लस फाइव हो जाएगी ना फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट। तो दो एच डायरेक्टली जुड़े हुए हैं पी के साथ और एक एच जो है ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये मोनोबेसिक भी है और रिड्यूसिंग एजेंट भी है। बाकी सब क्यों नहीं है? क्योंकि देखो बाकी में जो है ये डाइबेसिक एसिड है, देखो ये और ये डिसाइड करता है कि डाइबेसिक है। ये मेटाफॉस्फोरिक एसिड भी मोनोबेसिक तो है पर रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है, क्योंकि डायरेक्टली देखो डायरेक्टली इसके साथ H plus ion, H directly नहीं जुड़ा हुआ ना फास्फोरस के साथ, ये ओ है दो, है ना। अच्छा, और ये, ये डाइबेसिक एसिड है क्योंकि इसमें दो है, तो ये कौन सा करेक्ट हुआ हमारा? डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है।